हेलो, स्वागत है आपका free GK Quiz channel पे। मेरा नाम है किरण भाबर। आज के इस वीडियो में हम 15वीं ब्रिक्स शिखर सम्मेलन से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्न कवर करेंगे जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिफ्टींथ BRICS summit 2023 सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड हैं, एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे। लास्ट में क्वेश्चन पूछा है मैंने आपसे, जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। देखिए, इसकी स्थापना कब हुई थी, अभी हाल ही में नए सदस्य कौन-कौन से बने हैं और 2023 में किस थीम के साथ यह शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था, कहाँ पर आयोजित हुआ था, सारे पॉइंट्स हम देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक्स का पूर्ण रूप क्या है। सबसे पहले हम यह देखेंगे कि जो ब्रिक्स लिखा हुआ है इसका पूरा नाम क्या है। देखिए यहाँ पर जो अल्फ़ाबेट्स आपको दिख रहे हैं इससे कंट्रीज़ के नाम आते हैं। बी से हो जाएगा ब्राज़ील, आर से हो जाएगा रूस, आई से इंडिया भारत, सी से चीन चाइना, ठीक है, और एस से होगा south africa दक्षिण अफ्रीका। तो ये जो अल्फ़ाबेट्स यहाँ पर लिखे हुए हैं इनसे देशों के नाम आते हैं। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट, हम सारे पॉइंट्स यहाँ पर कवर करते चलेंगे। रूस को छोड़कर ब्रिक्स के सभी सदस्य विकासशील या नव औद्योगिकृत देश हैं जिनकी अर्थव्यवस्था तेजी से बढ़ रही है। ये पांचों ब्रिक्स देश दुनिया की करीब 42% आबादी का प्रतिनिधित्व करते हैं, क्योंकि जैसे आपको पता है इसमें चाइना भी शामिल है और भारत देश भी शामिल है। तो दोनों ऐसे देश हैं जो टॉप 2 में आते हैं जहाँ पर आबादी सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो 42% जो आबादी का प्रतिनिधित्व करते हैं वही पांचों देश हैं। नेक्स्ट देखिएगा, फिफ्टींथ ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2003 का आयोजन कहाँ किया गया, ये कहाँ पर आयोजित किया गया है, ठीक है, कहाँ आयोजित किया गया है, तो देखिए यह दक्षिण अफ्रीका में आयोजित किया गया। तो इसका आयोजन कैसे होता है, जैसे ये जो अल्फ़ाबेट्स लिखे हैं ब्रिक्स, इसी के अनुसार ये अगले देश, अ, मेजबानी करते हैं। जैसे ब्राज़ील करेगा, उसके बाद रशिया करेगा, उसके बाद इंडिया, फिर चाइना, उसके बाद south africa करेगा। इस तरह से एक दूसरे को मेजबानी सौंपते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में 15वें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस शिखर सम्मेलन को संबोधित किया है। नेक्स्ट है, ब्रिक्स की स्थापना कब हुई थी। जब आप नेट पे सर्च करेंगे तो आपको दो डेट देखने के लिए मिलेंगी, एक 2006 और एक 2009। चलिए दोनों को अच्छी तरह से समझ लेते हैं क्यों ये दो डेट्स हमें देखने के लिए, दो ये ईयर्स देखने के लिए मिलती हैं। तो देखिए ब्रिक्स की स्थापना कब हुई थी, वैसे 2009 में हुई थी, ठीक है। आप जब नेट पे सर्च करेंगे तो आपको डेट 2009 दिखी जाएगी मेन। देखिए 2006 में ब्रिक्स देशों की बैठक हुई थी, सिर्फ बैठक हुई थी ब्रिक देशों की। ब्रिक यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर एस अल्फ़ाबेट नहीं है अभी, क्योंकि यहाँ पर अभी south africa नहीं ऐड हुआ था। देखिए संयुक्त राष्ट्रीय महासभा के दौरान चार देश ब्राज़ील, रूस, भारत और चीन ने जब बैठक की तो उसी समय इसका नाम ब्रिक्स, ब्रिक्स किया गया, ठीक है, ब्रिक किया गया था वैसे। देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर बैठक वहाँ पर चल रही थी संयुक्त राष्ट्रीय महासभा की, उस दौरान ये देश वहाँ पर थे, तो ये देशों ने अलग से एक बैठक की थी। जब ये बैठक की थी ब्राज़ील, रूस, भारत और चीन ने, तो इसका नाम ब्रिक रखा था, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद पहली शिखर सम्मेलन 2009 में रूस के येकाटेरिनबर्ग में हुई थी। उसके बाद अगर मेन जो शिखर सम्मेलन की जो बैठक हुई थी ना, ये 2009 में हुई थी, इसलिए हम 2009 की डेट को याद रखते हैं कि इस समय इसकी स्थापना हुई थी। 2006 में तो सिर्फ एक छोटी सी बैठक हुई थी जब ये चार देश शामिल थे, सिर्फ इसके ऊपर चर्चा कर रहे थे, सिर्फ बैठक हुई थी, उस समय इसका गठन नहीं किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक्स ने हाल ही में कितने नए देशों को ग्रुप्स में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया है? जैसे कि आपको पता है इसमें मेन पांच देश तो शामिल थे ही, ठीक है। इसकी इस ये जो ब्रिक्स है इसको जब गठित किया गया था तब इसमें चार देश शामिल थे, है ना। इसमें south africa उस समय शामिल नहीं था। कब शामिल हुआ था ये हम आगे कवर करेंगे। चार देशों ने मिलकर के गठित किया है ब्रिक्स को। अब देखिए, अब आपसे क्या पूछा है कि अभी 2023 में जो शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ है इसमें किन नए देशों को शामिल किया गया है? तो इसमें छः नए देश शामिल हुए हैं। कितने? छः नए देश शामिल हुए हैं। नाम याद रखिएगा, Saudi Arabia, Iran, Argentina, Egypt और इथियोपिया और यूएई, ये छः देश इसमें नए शामिल हुए। वैसे तो तीस देशों ने इसमें, तीस से ज़्यादा देशों ने इसमें आवेदन दिया था कि हमें भी ब्रिक्स के ग्रुप में ऐड होना है, लेकिन अभी हाल ही में छः को ऐड किया गया है। देखिए, इन नए देशों में अर्जेंटीना, मिस्र, इथियोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात शामिल हैं। इनकी जो सदस्यता है ना, ये फर्स्ट जनवरी 2024 से प्रभावी हो जाएगी। ब्रिक्स में अभी भारत, ब्राज़ील, दक्षिण अफ्रीका, चीन और रूस शामिल हैं। अभी तो ये शामिल है, लेकिन 2024 से आप देखेंगे कि ये भी इसमें ऐड हो जाएंगे, ठीक है, प्रभावी हो जाएंगे। नेक्स्ट है, 2024 ब्रिक्स सम्मेलन में कितने देश शामिल होंगे? ये हर साल शामिल, हर साल ब्रिक्स सम्मेलन आयोजित किया जाता है, याद रखिएगा, हर साल आयोजित किया जाता है। लेकिन जब 2024 में आयोजित किया जाएगा तो इसमें मेन कितने देश शामिल होंगे? वैसे अलग से बहुत सारे देशों को आमंत्रित किया जाता है, लेकिन जो मेन होंगे वो 11 होंगे, ठीक है। अभी तो हम ये नाम किन किन के पढ़ते हैं, Brazil, Russia, India, China, south Africa, इनके नाम हम देखते हैं, लेकिन अब आपको 11 देश देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। कौन कौन से 11 देश हमने ये कवर किए थे अभी? यहाँ पर देखिए, रूस, चीन, ईरान, यूएई, भारत, मिस्र, सऊदी अरब, Ethiopia, south Africa, Argentina, Brazil, ये सारे देश अब इसमें शामिल होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्रिक्स का मतलब ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका होता है। मिस्र, यूएई, अर्जेंटीना, ईरान, सऊदी अरब और इथियोपिया छह देशों के प्रवेश के साथ समूह के सदस्यों की कुल संख्या मौजूदा पाँच से बढ़कर के ग्यारह हो जाएगी, ठीक है। चलिए अब देखिए, पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कब से कब तक आयोजित हुआ है? ये जो पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ है सन 2023 में, डेट याद रखिएगा 22 से लेकर 24 अगस्त तक शामिल ये आयोजित हुआ है, 22 से लेकर 24 अगस्त तक।
अब देखिएगा ब्रिक्स बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है। देखिए यहाँ पर बैंक लिखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा, ब्रिक्स का कोई मुख्यालय नहीं है, लेकिन ब्रिक्स बैंक का मुख्यालय है। कहाँ पर है? शंघाई चीन में इसका मुख्यालय है। नेक्स्ट है, भारत ब्रिक्स में कब शामिल हुआ? कब शामिल हुआ था? तो जैसे मैंने अभी आपको बताया था 2006 में एक बैठक हुई थी ना, तो जी हाँ, तब से ये शामिल है, 2006 से ही ये शामिल है। 2006 में बस एक बैठक की गई थी, मामूली सी बैठक। 2009 में पहली बार शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ था, ठीक है, ब्रिक्स का शिखर सम्मेलन। अब देखिए पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की थीम क्या है? इसकी थीम क्या है? अभी 2023 में यह ब्रिक्स और अफ्रीका थीम के साथ मनाया गया। आप याद रखिएगा, south africa जो है इसने होस्ट किया है, तो आप थीम आराम से याद रख सकते हैं। ब्रिक्स और अफ्रीका यह थीम रखी गई है। ब्रिक्स का पहला शिखर सम्मेलन कब हुआ था? देखिए आपसे शिखर सम्मेलन पूछा है, बैठक नहीं पूछा है। शिखर सम्मेलन कब हुआ है? 2009 में। अगर यहाँ पर बैठक लिखा होता तो ये बैठक कब हुई थी? 2006 में, ठीक है, आप समझ गए। चलिए नेक्स्ट है, पहले ब्रिक सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? पहले ब्रिक सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? देखिए यहाँ पे ब्रिक्स नहीं लिखा हुआ है, क्यों नहीं लिखा है आगे हम कवर करेंगे। तो इसका आयोजन रूस में किया गया था। जो पहला ब्रिक्स सम्मेलन हुआ था ये रूस में आयोजित किया गया था। अब देखिएगा दक्षिण अफ्रीका कब ब्रिक्स में शामिल हुआ था? अभी शामिल हुआ है 2010 में। 2009 में इसकी पहली बैठक की गई थी, कहाँ पर? रूस में की गई थी। लेकिन अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर हम बहुत सारे पॉइंट्स कवर करेंगे। ब्रिक देशों की पहली शिखर स्तर की बैठक 2009 में रूस के येकाटेरिनबर्ग में हुई थी। इसके बाद 2010 में ब्राज़ील के ब्रासीलिया में दूसरी शिखर बैठक हुई थी। उसी साल इसमें south africa भी शामिल हुआ था। दक्षिण अफ्रीका आधार आधिकारिक तौर से 24 दिसंबर 2010 को इस समूह का स्थायी सदस्य बन गया और, और ये ब्रिक्स से ब्रिक्स बन गया था। ठीक है, पहले इसे ब्रिक था, एस एस में ऐड हो गया, south africa ऐड हुआ तो ये ब्रिक्स बन गया। ब्रिक्स में जो पांच देश अभी शामिल हैं वे सभी दुनिया की सबसे तेज़ी से उभरती हुई अर्थव्यवस्थाएं हैं। नेक्स्ट है, ब्रिक्स देशों में पूरी दुनिया की कुल कितनी आबादी निवास करती है? कितनी आबादी निवास करती है? तो देखिए 43% है ना, 42 पॉइंट समथिंग है, तो आप इसे पूरा राउंड ऑफ करके 43% कहिएगा। चलिए नेक्स्ट है, पूरी दुनिया की जी डी, जी डी पी में ब्रिक्स देशों की हिस्सेदारी कितनी है? अभी कितनी है? 30% है। नेक्स्ट है, ब्रिक्स बैंक या न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई है 2014 में। ब्रिक्स बैंक या फिर न्यू डेवलपमेंट बैंक, इसकी स्थापना 2014 में हुई है। देखिए न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी, जिसे पहले, अ, ब्रिक्स डेवलपमेंट बैंक के नाम से भी जाना जाता था, ब्रिक्स राज्यों जो है ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका द्वारा स्थापित किए गए एक बहुपक्षीय विकास बैंक है यह।
नेक्स्ट है, भारत में पहली बार ब्रिक्स सम्मेलन का आयोजित आयोजन कब हुआ था? भारत देश ने पहली बार इसकी अध्यक्षता कब की थी? 2012 में। कब की थी? 2012 में इसकी अध्यक्षता की थी, 2012 में, उसके बाद 2016 में और फिर 2021 में। ये सन ज़रूर याद रखिएगा, अभी तक तीन बार अध्यक्षता कर चुका है, 2012, 16 और 21 में। नेक्स्ट है, 2016 में आठवें ब्रिक्स सम्मेलन का आयोजन भारत के किस राज्य में किया गया था? 2016 में आठवां संस्करण था ये, जो गोवा में आयोजित किया गया था, है ना। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, 2016 ब्रिक्स शिखर सम्मेलन ब्रिक्स देशों का आठवां वार्षिक शिखर सम्मेलन का आयोजन भारत के शहर गोवा में 15 से 16 अक्टूबर 2016 को किया गया था। ब्रिक्स की आधिकारिक भाषाएं कौन-कौन सी याद रखिएगा, पुर्तगाली, रूसी, मंदारिन, अंग्रेजी और हिंदी है। नेक्स्ट देखिएगा, जो 2023 में BRICS summit हुई है उसमें कौन से देश के कौन से नेता इसमें शामिल थे? देखिएगा, ब्राज़ील से जो राष्ट्रपति ब्राज़ील के अभी वो है दिल्मा रोसेफ, ये शामिल थे। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, भारत देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति जैकब जुमा इसमें शामिल थे। ठीक है, इन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया था, ये अपने देशों का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। अब यहाँ पर आपको एक डाउट होगा कि देखिए यहाँ पर सारे देशों के राष्ट्रपति शामिल हैं, लेकिन हमारे देश के यहाँ पर प्रधानमंत्री हैं। जो हमारा भारतीय संविधान है वो आ, उसमें यह ऐसा है, हमारे भारत देश कुछ इस प्रकार से काम करता है कि जो हमारे भारत देश के राष्ट्रपति के हाथों में जो पावर है उसका इस्तेमाल कौन करते हैं? देश के प्रधानमंत्री करते हैं। ठीक है, राष्ट्रपति को जो भी काम करना होता है वो प्रधानमंत्री के कहे अनुसार या फिर जो प्रधानमंत्री का जो मंत्रिमंडल है, मंत्रिपरिषद है, उनके कहे अनुसार काम करना पड़ता है। तो देखा जाए तो यहाँ पर पावरफुल कौन हो जाता है? देश का प्रधानमंत्री हो जाता है भारत देश में, हमारे भारतीय संविधान के अनुसार। तो इसलिए सब जगह पर आपको हमारे भारत देश के प्रधानमंत्री ही जाते हुए नजर आएंगे। ठीक है, लेकिन बाकी देशों के जो बाकी देशों का जो संविधान कहता है उनके अनुसार वहाँ से ये राष्ट्रपति भेजते हैं। या फिर बहुत सारे देशों में राजा भी रूल करते हैं। ठीक है, चलिए आज की वीडियो में इतना ही। लास्ट में क्वेश्चन पूछा मैंने आपसे, जिसका आंसर आपको कमेंट करना है। क्वेश्चन है, ब्रिक्स ने हाल ही में कितने नए देशों को ग्रुप में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया है? थोड़ा सा डिटेल में बताइएगा कौन-कौन से देश इसमें अब शामिल होंगे, अब पहले क्या संख्या थी और अब बढ़ कर के क्या संख्या हो जाएगी। ठीक है, चलिए आज की वीडियो में इतना ही। ब्रिक्स से जुड़े हुए हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर कर लिए हैं। I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन आइकन पर ऑल प्रेस ज़रूर कर देना। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you.